एक बार फिर से Thapki को शर्मिंदा होना पड़ा। रिश्तों की कसौटी ने उन्हें इस तराजू पर ला छोड़ा। आप भी जानना चाहते हैं ना कि आखिर ऐसा क्या हुआ कि Thapki को ये सब झेलना पड़ा? तो जनाब, इस सवाल का जवाब जानने के लिए आपको Thapki के पास ही ले चलते हैं, जहां वो अपनी आप बीती हमारे साथ बांट रही हैं।
बहुत ही इंपॉर्टेंट सीन चल रहा है जिसमें सीन का you know सबसे बेस्ट पार्ट ये है कि Thapki तराजू के ऊपर बैठी हुई है। अ, जैसे कि पांडे निवास की ये रस्म है हर साल की कि Diwali के दिन अ, अ, ऐसी कोई ना कोई चीज़ अपनी जो सबसे प्यारी होती है जिससे आप you know भूल कर आगे बढ़ना चाहते हो, जो आपकी सबसे प्यारी रह चुकी होती है पास्ट में चीज़, अ, वो चीज़ आप उससे दान करते हो, तराजू पर रखते हो पूजा के टाइम, अ, Diwali के रात को ही, और वो दान की जाती है। उसके बदले फिर अनाज रखा जाता है और उसे गरीब बच्चों में या जहाँ भी है वहाँ दान किया जाता है। तो सब बारी बारी से अपनी चिट्स बनाते हैं, उसमें लिखते हैं। Bihaan का जैसे टर्न आता है, चिट में लिखा होता है Thapki, मतलब वो मुझे दान करना चाहता है। And it was so hurting for me कि ये क्या है, और पूरी फैमिली मेरे साथ, पूरी फैमिली शौक में है कि ये क्या लिखा है Bihaan ने। और uh, मैं फुल गुस्से में आ जाती हूँ एंड मैं तराजू पे बैठ जाती हूँ कि नहीं, Bihaan की अगर ये इच्छा है और इस घर की रस्म है तो ये कैसे पूरी नहीं होगी, ये होगी पूरी।
ओह, यानी कि हर बार की तरह ही Bihaan बाबू ही Thapki के दुख का कारण बन गए। खैर, इस मौके पर तो हर किसी ने अपनी फेवरेट चीज को त्याग किया है। Thapki, आप अपनी कौन सी फेवरेट चीज को छोड़ना चाहोगी?
Thapki ने अपना बैग दान किया जो कि सबसे प्यारी चीज़ है उसके। उसमें आम पापड़ थे, उसमें दवाइयाँ थी, उसमें सुई धागा, उसमें मतलब you know सब कुछ था उस बैग में। और उस बैग में उसके माँ पापा, भाई बहन, शोभा दीदी के ग्रीटिंग कार्ड्स भी थे जो कि उन्होंने इतने प्यार से मुझे बना के किसी ज़माने में दिए थे। तो मैंने वो अपनी सबसे प्यारी चीज़ दान करी।
वैसे Diwali के बाद दियों से तराजू बनाने का खेल तो आप सब ने खेला होगा, लेकिन Thapki यानी कि जिज्ञासा को तराजू पर बैठकर इस तरह का सीन करना होगा, ये तो इन्होंने शायद ही सोचा होगा। लेकिन इस बीच Thapki ने अपने बचपन की यादों को हमारे साथ बांटने का मौका नहीं छोड़ा।
बचपन में कौन नहीं खेलता है इन गेम से, बहुत इनफैक्ट मुझे तो इतना शौक था तराजुओं का कि एक वो तराजू वाला गेम आता है जिसमें मड भरते थे अंदर, उसको बैलेंसिंग करते थे। इतने सारे थे मेरे पास वो, और दिन भर मैं वही करती रहती थी और बिखेर देती थी पूरी उसकी मिट्टी।
वेल, Thapki ने तो Bihaan की बात को मानते हुए उनके इस इच्छा को पूरा कर दिया। आप इस नज़ारे को देखने के बाद क्या कहना चाहेंगे, हमें कमेंट्स के जरिए बताना ना भूलें।
हाय, मैं हूँ जिज्ञासा, यानी कि आपकी प्यारी सी Thapki.
मैं हूं Ankit Bathla, आपका Dhruv. Keep watching TellyMasala.